हेलो एवरीवन, मैं Anita Thakur, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class twelfth POLITICAL SCIENCE book B हम लोग पढ़ रहे हैं, उसका CHAPTER 2 हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, इरा वन पार्टी डोमिनेंस। कि ये कौन सा टाइम पीरियड था जब वन पार्टी ओनली एक सिंगल पार्टी जो थी वो डोमिनेट कर रही थी, मतलब कंट्रोल कर रही थी स्टेट्स को भी और सेंट्रल गवर्नमेंट को भी। जैसे कि आप लोगों को पता है कुछ चैलेंजेस थे जिनसे कि हम लोगों को निकल के बाहर जाना था ताकि हम लोग डेमोक्रेसी को बिल्ड कर सकें। अब सबसे बड़ा डिफ़िकल्ट टास्क था हमारे लिए, कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस थे कि इंडिपेंडेंट इंडिया जो था अभी भी बॉर्न हुआ था, जस्ट उसको इंडिपेंडेंस मिली थी, तो उसके लिए कुछ सीरियस चैलेंजेस थे कि नेशन को किस तरह से बिल्ड किया जाए। इवन इतनी ज़्यादा कन्फ्रंटेशंस हो रही थी कंट्री में और बहुत सारी प्रॉब्लम्स थी कि बिगिनिंग कैसे हो। बहुत सारे सीरियस चैलेंजेस को फेस किया गया, बहुत सारे लीडर्स जो थे उन्होंने अपनी कंट्री के लिए सेक्रीफाइस कर दिया और उनका ये मानना था कि डेमोक्रेसी जो है वो हमारी कंट्री अफोर्ड ही नहीं करती है, हमारी कंट्री में डेमोक्रेटिक प्रैक्टिसेस कभी भी नहीं हो सकती हैं। तो उनका मानना ये था कि पहले स्टेट नेशन को यूनाइट किया जाए फर्स्टली, ये फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए, उसके बाद डेमोक्रेसी को इंट्रोड्यूस किया जाए क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं, बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट्स हैं। देयरफॉर उन्होंने ये बोला कि कंट्रीज़ जो हैं अगर उसने इंडिपेंडेंस गेन कर रखी है, कॉलोनियलिज्म का एक्सपीरियंस कर रखा है, तो नॉन डेमोक्रेटिक रूल उनके लिए बेस्ट रहेगा। तो उसके बाद यहाँ पर क्या बताया गया कि वेरियस फॉर्म्स जो थी उनको यूज़ किया गया कि नॉमिनल डेमोक्रेसी होनी चाहिए बट इफ़ेक्टिव कंट्रोल होना चाहिए, लेकिन किसके द्वारा एक ही लीडर जो है वो इफ़ेक्टिवली कंट्रोल कर सकता है। एक पार्टी रूल करेगी तो डायरेक्ट कंट्रोल होगा, मतलब डायरेक्ट आर्मी रूल भी हम बोल सकते हैं। नॉन डेमोक्रेटिक रजीम जो है वो स्टार्ट करी जाती थी हमेशा और प्रॉमिस किया जाता था कि हम लोग क्या करेंगे, रिस्टोर करेंगे डेमोक्रेसी को दोबारा से, बहुत जल्द रिस्टोर करने वाले हैं, बहुत जल्द अप्लाई करने वाले हैं, ठीक है। लेकिन वो खुद से कभी भी इस डिफ़िकल्ट टास्क को फुलफ़िल नहीं कर पाते। बहुत सारी ऐसी कंडीशंस थी जिससे इंडिया को बहुत ऐसे अलग सी फील होता था कि मतलब हम लोग कभी भी इस तरह का स्टेप टेकन नहीं कर पाएँगे, जितना आज के टाइम पर हम लोग डेवलप हैं उतना हम लोगों ने कभी सोचा भी नहीं था। लेकिन कुछ ऐसे लीडर्स भी थे जो इंडिपेंडेंटली कहते थे कि इंडिया न्यूली इंडिपेंडेंट हुआ है तो हम लोग को बहुत डिफ़िकल्ट टास्क को अपनाना नहीं है, हम लोग को थोड़ा टफ टास्क जो है वो बहुत हमारे लिए कॉम्प्लिकेटेड हो सकते हैं, तो हम लोग को कुछ ऐसे वेज अपनाने होंगे जिनसे हम लोग क्या कर पाएँगे, ईजिली डेमोक्रेटिक आइडियाज़ को मतलब इस्टेब्लिश कर पाएँगे। हमारे जो लीडर्स थे वो ये अच्छी तरह से जानते थे कि हमारा रोल जो है पॉलिटिक्स से रिलेटेड कहीं ना कहीं क्रिटिकल ही है, हम लोग डेमोक्रेसी को इस्टेब्लिश करने में इतने ज़्यादा मतलब एबल्ड नहीं हैं। और उनको ये भी पता था कि पॉलिटिक्स एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उनके लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी और इस प्रॉब्लम को कभी भी सॉल्व किया जा सकता था उसके अलग-अलग तरीक़ों से, लेकिन हर एक सोसाइटी जो थी वो ये चाहती नहीं थी, उनको समझाना बहुत ज़रूरी था। अब हर एक सोसाइटी जो थी उसको ये मतलब नीड थी कि डिसाइड किया जाए कि किस तरह की गवर्नमेंट होगी, उनको कौन लोग रेगुलेट करेंगे, किस तरह के वेज़ अपनाए जाएँगे, कौन कौन सी पॉलिसीज़ अपनाई जाएँगी, किस तरह के अल्टरनेटिव्स होंगे और किस तरह की फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को चूज़ किया जाएगा। बहुत सारे ग्रुप्स थे अलग अलग तरह के अलग अलग तरह के उनमें कन्फ्लिक्ट्स भी होना शुरू हो गए क्योंकि सभी की एस्पिरेशंस अलग थी, सभी की डिमांड्स अलग थी और इन कन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व कैसे किया जाए, इन डिफरेंसेस को कैसे कम किया जाए। डेमोक्रेटिक पॉलिटिक्स जो थी सब चीज़ों का आंसर थी। जैसे कि हम लोगों को पता है जब इलेक्शंस होते हैं सभी लोग कम्पीट करते हैं कि हम लोगों को पावर मिलनी चाहिए, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ पॉलिटिक्स में ही मिलती है। पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ का एक ही पर्पस है कि हम लोग डिसाइड कर पाएँ और पॉलिटिकल इंटरेस्ट को, पब्लिक इंटरेस्ट को इन्हांस कर पाएँ, जो कि पॉलिटिकल लीडर्स के लिए एक बेटर ऑप्शन था कि हम लोग क्या कर पाएँगे, तभी डिसीजन ले पाएँगे जब लोगों की पार्टिसिपेशन होगी। फाइनली जो लास्ट ईयर हम लोगों ने डिस्कस किया था कॉन्स्टिट्यूशन में क्लास इलेवेंथ में, तो उसमें आप लोगों को याद होगा कि हम लोगों ने अपना कॉन्स्टिट्यूशन रेडी किया था, कब उसको साइन किया था 26 नवंबर 1949 में, और इफेक्ट में कब आया था, मतलब उसको इम्प्लीमेंट कब किया गया था, 26 जनवरी 1950s में किया गया था। और हमारी कंट्री ने मतलब चार से पाँच साल तक इंटरिम गवर्नमेंट को चलाया, ठीक है। और उसके बाद ये नेसेसरी है कि हम लोगों ने फर्स्ट डेमोक्रेटिक इलेक्टेड गवर्नमेंट जो थी कंट्री में वो अप्लाई करी, और उसके बाद हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो था उसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस को मतलब रिटर्न फॉर्म में लाया ताकि हम लोग एक प्रॉपर मशीनरी बना सकें जिसको एक प्लेस पे रखा जाए और सभी लोग उसको ओबे करेंगे। तो उसके बाद यहाँ पे बताया गया सिर्फ एक ये कोई कुछ मंथ्स का ही मैटर नहीं था, कुछ महीनों में ही इसको बनाया नहीं गया था। और आप लोगों को पता है इसको ना टू इयर्स लगे थे बनाने के लिए, इलेवन मंथ्स लगे थे, एटीन डेज़ लगे थे, और बहुत सारे मतलब बहुत सारे लोगों ने सेक्रीफाइस भी किया हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए। सिक्सटी कॉन्स्टिट्यूशन की रीडिंग करी गई थी, बहुत सारे प्रोविजंस को हम लोगों ने बाहर से लिया था, ठीक है। और इलेक्शन कमीशन जो था इंडिया का उसको जनवरी नाइनटीन फिफ्टीज़ में इस्टेब्लिश किया गया था, और first general sorry first election commissioner जो थे उनका नाम था सुकुमार सेन, ठीक है। और उसके बाद फर्स्ट जनरल इलेक्शन जो थे उसको कहा गया कि ये कब होंगे, अराउंड नाइनटीन फिफ्टीज़ में होंगे। लेकिन इलेक्शन कमीशन जो था उन्होंने देखा बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स चल रही हैं, हम लोग बहुत मतलब ये free and free free and fair elections जो हैं वो नहीं कंडक्ट करवा पाएँगे क्योंकि इंडिया का साइज़ जो है वो बहुत बड़ा है। तो इलेक्शन के लिए उन्होंने डीलिमिटेशन कमीशन को सेट करना शुरू कर दिया, बाउंड्रीज़ लगाना शुरू कर दी कि कितनी इलेक्टोरल कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं, उनमें से कितने कैंडिडेट्स को चूज़ करना है। तो सबसे पहले उन्होंने इलेक्टोरल रोल्स को बनाया, उसमें लिस्ट मेंशन करी गई कितने सिटीजन्स एलिजिबल हैं जो वोट कास्ट कर सकते हैं, और टास्क बनाया गया है कि कितने टाइम में हम लोगों को कितनी जगह पे इलेक्शंस कंडक्ट करवाने हैं। फर्स्ट ड्राफ्ट जो था जिसमें रोल्स लगाए गए थे, पब्लिश करे गए थे, वो उसमें कितने लोग थे, उसमें कितने लोगों के नाम थे, फोर्टी लाख वुमेन थी जिनको रिकॉर्ड किया गया था फर्स्ट लिस्ट में। उसके बाद यहाँ पे क्या बताया गया, जो वाइफ्स थी, डॉटर्स थी, ठीक है, इलेक्शन कमीशन ने रिफ्यूज़ कर दिया, मना कर दिया कि हम लोग इन लोगों की एंट्रीज नहीं लेंगे। और एक दोबारा से रिवीजन होगा इनका, कुछ लोग जो हैं उनको डिलीट किया जाएगा और डिलीशन करना बहुत ज़रूरी था, ठीक है। अब उन्होंने कहा कि हम लोग क्या करेंगे, फ़र्स्ट जनरल इलेक्शन जो है वो मतलब कुछ ही मंथ्स में मतलब हो जाएँगे। तो अभी तक कोई इलेक्शन जो है, no election on the scale had ever been conducted in the world before. इतना बड़ा मतलब लेवल पे लार्ज स्केल में इलेक्शन को कंडक्ट कराना इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन होने के मतलब बावजूद भी तो वर्ल्ड में ऐसा कोई भी नेशन नहीं था जिसने पहले इलेक्शन करवाई हो इस तरह से, ठीक है। उस टाइम पर सेवनटीन करोड़ एलिजिबल वोटर्स थे और इलेक्ट किया गया था जिनको मतलब जिनमें से thirty two M L S thirty two hundred M L S को इलेक्ट किया गया था और four hundred eighty nine members जो थे लोकसभा के इलेक्ट किए गए थे और फिफ्टीन परसेंट जो थी वो एलिजिबल वोटर्स थे जो लिटरेट थे, जो पढ़े लिखे थे। इलेक्शन कमीशन ने सोचा कि एक स्पेशल मेथड के थ्रू वोटिंग होनी चाहिए और इलेक्शन कमीशन ने क्या किया, ऑफिसर्स को ट्रेनिंग प्रोवाइड करी, थ्री लैक्स ऑफिसर्स को उन्होंने पोलिंग स्टाफ के लिए मतलब ट्रेन करा ताकि वो इलेक्शंस को प्रॉपरली कंडक्ट करवा सकें। हमारी कंट्री का साइज़ बहुत बड़ा होने के बावजूद इलेक्टोरेट जो था वो एक तरह से अनयूजुअल के इलेक्शंस जो थे वो कंडक्ट हो रहे थे। और फर्स्ट जनरल इलेक्शन जो है वो बहुत बड़ा एक टेस्ट था डेमोक्रेसी का, एक बहुत ही पुअर कंट्री में जिसकी लिटरेसी रेट बहुत ही लो था। और जब तक हम लोग बोलें कि डेमोक्रेसी नहीं होगी तब तक ये कंट्री जो थी वो प्रॉस्परस कंट्री नहीं मानी जाती है। यूरोप, अमेरिका जैसे नेशंस जो थे अभी वहाँ पर भी बहुत सारे लोग जो थे वो लिटरेट थे, लेकिन इतनी ज़्यादा वहाँ पर भी मतलब प्रॉपर वे से इलेक्शंस कंडक्ट नहीं हुए थे। और बहुत सारी कंट्रीज़ थी यूरोप में जहाँ पर वोटिंग राइट्स अभी तक वुमेन को नहीं मिले थे। और इंडिया के कंटेक्स्ट में देखा जाए तो ये फ़र्स्ट एक्सपीरियंस था जहाँ पर यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज के अकॉर्डिंगली इलेक्शंस जो थे वो हो रहे थे, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर बताया गया ये बहुत ज़्यादा बोल्ड भी था और रिस्की भी था। कुछ इंडियन एक्टर एडिटर्स थे जिन्होंने कहा कि ये बिगेस्ट गैम्बल है हिस्ट्री में कि जहाँ पर इलेक्शंस हो रहे हैं, मैगजीन्स में बहुत कुछ लिखा गया। तो उन्होंने ये बोला कि ये यूनिवर्सल अडल्ट फ्रेंचाइज जो है सबसे पहले इंडिया में ही कंडक्ट हो रही हैं। ब्रिटिश मेंबर्स थे जिनने इंडियन सिविल सर्विसेज, उन्होंने ये क्लेम किया कि ये फ्यूचर जो है वो बहुत ही इनलाइटेंड है, ये एक ऐसी एज स्टेट स्टार्ट हो गई है जिसमें कि इंडियंस जो हैं वो मतलब मिलियंस की नंबरिंग में इलिटरेट पॉपुलेशन जो है वो वोट कास्ट कर सकते हैं, कर रहे हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया हो इतना। नेक्स्ट हम लोग नेक्स्ट वीडियो में स्टडी करेंगे। Thanks for listening and stay blessed always.